बिटी आठ दिसंबर को अलिगर में एक S.I. मनुझ कुमार शर्मा की लापरवाही से चली गोली से जख्मी महिला के मामले में दुखत खबर मिली है घायल महिला की पांच दिन से चल रहे राज के दौरान मौत हो गई है वहीं लापरवाह दरोगा की गिरफतारी के लिए दब अलिगर में एक S.I. मनुझ कुमार सर्मा की पिस्टल से चली गोली से एक महिला जख्मी हो गई थी जिसमें आज एक दुखत समाचार प्रावत हुआ है कि उपरोत महिला की पांच दिवस इलाज के बाद मिलती हो गई है इस दुखत सूचना पर समस्पुलिस परिवार इस साथ खड़ा है और समवेदना प्रकट करता है वहीं दूसरी और जो लापरवाद रोगा था उसके परिवार के द्वारा अंतरगत आई पी सी तीन सो साथ मुकदमा दर्ज कराया गया था मानी नियले द्वारा उसके विरुद्ध जमानती वारंट एन बीडवलू जारी किय गये गये हैं उसके फरारी के द्रिश्टिकत उसवर बीसेजार रुपे का इनाम भी रखा गया है और साथ में जो मुंसी था उसको न्याई कभी रख्षा में भीजा गया है इस संबंद में पूरे विदिवत समस्कारवाईया करते हुए पैनल आदी के द्वारा पोस्टमा करिया अपनाते हुए निस्वक्ष विवेचना आदी के निर्देश दे दिये गए हैं